में चोरी का मामला सामिया है, पुलिस ने साइटी का गठन किया है, चोरो पर दस हजार नाम की खोशना की गई है, पुलिस ससी टिवी को खंगालने में जुटी हुई है, ये बड़ी जवानकारी बारा लाग क्या भूशन और नगदी की चोरी की थी, मंदिर से चोरी कार की फरार हुए थे, चोरी की घटना से स्टिवी कैमरे में कैद हो गई है, तो ये बड़ी जवानकारी बूना से सामने आ रही है, चोरो पर दस हजार का इनाम भी भोशित किया हुआ है, बारा लाग क्या भूशन और नगदी कुछ और अपने साथ लेकर फरार हो गए, चोरी बली जी की मुर्थी हैं, वहाँ से मुकोट, गदा, कड़े चांदी के और अन्य जो चांदी का सामान था, वहाँ से निकाले के चोरी करके ले गए हैं, और गार के साथ मार पीटी की है, अभी स्रीमान पुलिशे दिच्च मोदे के निर्देशन में एक SIT टीम गठित की यह जो भी विश्ना में लगी दी पर यह चोरी है, चोथी बार चोरी होई, एक बड़ा सवाल और प्रस्चन है, कि समीथी के लोग ने बताया है कि दो गार वहाँ पार उपस्ते थे, बिगर नियाद थे, यानि कि बगर हतियार के बंदूक उनकी खराफ थी, तो चुकि पच्चीस तारिक की रात के तीन बज कि लगवग छे नाता पोच आये और गाज को बंदग बनाकर घर बिर में घुसे और सीसी टीवी पुटेज भी जिसका आया है, तो वहां से उनके आभूशन चोरी कर ले गाए, यह बला प्रस्चन है, लगातार पुलिस कारवाई कर रही है, और S.I.T. की गड़न लेकिन अ लगवग आजपास के जिलों के शरबदालू बड़े उनके दर्शन करते हैं, अपनी मनों का आउना पूर करते हैं, यहां तक कि मैं आपको यहां बताऊगा कि आप पूर राश्पती, पूर मुकमंतरी शिवराज सिंग चोहान, और अभी बर्टमान मुकमंतरी मौली इंद्री मंतरी जोतरा सिंधिया, कई ऐसे जिगज राजियता आचोके, धारमिक का बड़ा इस्तल है, तो एक चोरी होना एक बड़ा प्रस्चन है, और पुलिस के लिए वी एक चोरी होती है, पुलिस विभाग त्वारा और जंद इन आरोपियों को ग्रफतार कर लिया जा पुलिस वाराप।